Hello parents, how are you? I hope all are fine. Parents, in last video parenting tips आपको अच्छी लगी, उसके लिए thank you. Today our topic is how to maintain the time tables for student in lockdown. Students के लिए lockdown में timetable कैसे मैनेज किया जाए, उसके लिए फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले आपको अर्ली इन the morning बच्चों को टाइम पे उठाना है, उसे फ्रेश होने देना है ऑन टाइम। It means कि आपको जल्दी उठाना है, उसे फ्रेश होने देना है, उसके बाद ब्रेकफास्ट देना है। और then जब क्लासेस स्टार्ट होती हैं nine o'clock, during the classes no lunch, आपको उन्हें लंच नहीं देना है, उन्हें वाटर, ड्रिंक, मिल्क। आप क्या करते हैं, लंच क्लासेस चल रही होती हैं, बीच में बच्चों को खाने के लिए दे देते हैं, जिससे क्या होता है बच्चा कंसंट्रेशन नहीं कर पाता। तो आपको क्लासेस के बीच में बच्चों को नहीं देनी चाहिए। और क्लासेस स्टार्ट होने पे ऐसा नहीं उठाया और बच्चों को सामने बिठा दिया, बेटा क्लासेस स्टार्ट होगी, लाइव क्लासेस चल रही हैं, चलो जल्दी से खड़े हो जाओ, और बिठा दिया बच्चों को रेडी करके। नहीं, आपको उसे ऑन the time उठाना नहीं है, आपको पहले उठाना है, उसे टाइम पे उठाना है, टाइम से पहले उठाना है, ताकि वो फ्रेश हो जाए। वो फ्रेश होगा तो कंसंट्रेशन कर पाएगा, अपना अच्छे से लर्न कर पाएगा, जो मैम बता रही है online classes में वो सही से समझ पाएगा। तो जो ब्रेक टाइम होता है, ब्रेक टाइम में आपको क्या करना है, सबसे पहले बच्चों को खड़ा करना है और उन्हें बोलना है कि आइज़ वॉश करके आओ। बच्चों आपको भी ध्यान रखना है, सबसे पहले आपको अपनी wash your eyes, okay, next drink water and break the snacks. Snacks आपको ब्रेक में लेने हैं, ठीक है। नेक्स्ट फिर ब्रेक टाइम के बाद फिर कंटिन्यू क्लासेस चलती हैं आपकी वन ओ क्लॉक तक। तो आपको क्या करना है, उसे अच्छे से देखना है और अच्छे से वर्क जो दे रही है मैम वो उसे कंप्लीट करना है। जब आप क्लासेस अटेम्प्ट कर रहे हैं, आपको कोई डाउट है उसे आप नोट डाउन कर लें, ताकि आप बाद में मम्मा से पूछ सकें। आप बीच में मम्मा को बुलाते हैं, मम्मा ये क्या बता रही है मैम, मुझे समझ नहीं आ रहा, तो मम्मा भी डिस्टर्ब होती है, तो आप भी डिस्टर्ब होते हो। प्लीज़ मदर बच्चों को बोलिए कि online classes देखें, देखने के बाद जो भी डाउट है उसे नोट डाउन कर लें और बाद में टीचर से कंसल्ट करें। क्लासेस जो हमारी चलती हैं वन ओ वन ओ क्लॉक तक एंड हो जाती हैं, टू ओ क्लॉक तक एंड हो जाती हैं। Then बच्चों को थोड़ा रेस्ट दिया जाए, खेलने दिया जाए, इधर उधर जाने दिया जाए। फिर उसको ब्रेकफास्ट, लंच वगैरह देंगे। लंच देने के बाद two o'clock three o'clock के बीच में लंच देने के बाद बच्चे को सोने के लिए टाइम देंगे, स्लीपिंग टाइम। बच्चों को सोना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आफ्टरनून जो बच्चों मॉर्निंग में क्लासेस अटेंड करते हैं वो फ़ोन या लैपटॉप के थ्रू करते हैं या टीवी के थ्रू करते हैं, तो उसमें आइज़ पे जोर पड़ता है। नेक्स्ट वीडियो मैं लेके आऊँगी आइज़ की एक्सरसाइज।
अभी जो टाइम होगा स्लीपिंग टाइम, वन आवर का स्लीपिंग टाइम आप दें। Then five to six o'clock playing time. Playing ये नहीं है कि आपने फ़ोन लिया और फ़ोन पे गेम खेलने लग गए, no. Playing time is physical exercise, physicals game जो है वो खेलें। ओके, आज तो पता लग गया पबजी बैन हो गया सबके लिए, है ना, और भी काफ़ी सारी गेम्स बैन हो गई हैं। तो आपको क्या करनी है, फिजिकल एक्सरसाइज करनी है, फिजिकल गेम्स खेलनी है। और हो सके तो पेरेंट्स आप भी बच्चों के साथ बैट बॉल ये चीज़ें घर पे खेलें, ठीक है। और secondly seven to eight o'clock आपका स्टडी टाइम होगा, रिवाइज टाइम, जो आपने मॉर्निंग में क्लासेस में अटैम्प्ट किया है उसे आप रिवाइज करेंगे। Then अब मैं आपको क्या करूँगी, एक timetable शो कराऊंगी, उस timetable के थ्रू आप अपनो अपना timetable manage कर सकते हैं। Look at this students time table, seven to seven thirty wake up. आपको उठना कब है, सेवन टू सेवन थर्टी के बीच में। Seven thirty to eight thirty brush time and fresh up, breakfast. Nine to one o'clock या टू ओ क्लॉक तक आपकी कंटिन्यू क्लासेस चलती हैं। बीच में आपको ब्रेक मिलता है, बीच में ब्रेक जब मिलेगा तो क्या करना है आपको, wash your eyes. First of all stand up and go wash your eyes. And breakfast में आपको ब्रेक में क्या करना है, ब्रेक में आपको स्नैक्स वगैरह लेने हैं, वाटर पीना है, जूस लेना है। And during break snacks times wash your eyes. And two to three o'clock lunch time, and three to four thirty sleeping time, five to six play time. बच्चों it's a compulsory for three to four thirty sleeping time, क्योंकि आप जब online classes देखते हो तो आपकी आईज पे इफेक्ट पड़ता है, तो आप सो जाओगे तो आपको अच्छा रिलीफ मिलेगा, अच्छा महसूस होगा। Five to six play time. Play time का मतलब ये नहीं है कि मम्मा को बोलो मम्मा मुझे फ़ोन दे दो, फ़ोन में गेम खेलना है। आप बहुत टीवी भी देख सकते हैं, फिजिकल आप गेम्स खेलें तो आपके लिए अच्छा है। छत पे जाएं, ग्राउंड्स में जाएं खेलने के लिए। Seven to eight o'clock या eight thirty study time. Study time is revise time, revision जो आपको क्लासेस में मॉर्निंग में कराया गया है उसको रिवाइज करना है आपको। Then nine to ten o'clock family time with T V. आपको अपनी फैमिली के साथ, बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करना है, टीवी देखना है या डिनर करना है। Then good night, eleven o'clock, early to bed and early to rise, make a man healthy, wealthy and wise.